के दिधा से 40 में 40 में 40 में 40 बाजपा को व्हार फेकेगी खुद कहा जाएंगे उनको पता है अब्धा को जाते हैं क्या काते हैं मंता दिदी के गोर पकड़ेगा नमस्कार में साकेत कुमार आप बिहार इन सौर्स देख रहे हैं लोग सभा का चुनाओ 2024 में होना है जिसे लेकर अपने अपने कामों पर लगी हुई है लेकिन सबसे बड़ा सवाल क्या आप बिहार में महागट बंदन की जो सरकार है क्या भाजपा को उखा नहीं करती है लंड़ा है कि आने वाले समय में 24 में महागट बंदन कामयाभ होगी बिहार से चालिसमें 40 में 40 माहागट बंदन जितेगा चालीस में चालीस हो दस साल तक जुमले वाजी पकोड़ा बेचो और निरम मोदी भाग गया मेहुल चोपसी भाग गया तो सच कड़वा होता रोजगार दीजे ना भाई रोजगार प्रबात कीजी आपको जनता ने 2019 के लोकसवा चुनाओं में चालीस में से उन चालीस सीट जीताने का काम किया परचंड तम बहुमत परचंड नहीं परचंड तम बहुमत दिया और इनके जो भी सांसद हैं मंत्री हैं बिहार कोटे से उनसे पुछे ने कहां क्या किये रिपोर्ट कार्ड जारी करें क्या कर रहा है बताएं क्या दिख रहा किंद्रिय मंत्री जो आते हैं विहार, टूरिस एस्पोर्ट बनाए हुए हैं विहार को, आईए घुमिये, ब्यान बीड बनिये, पकोड़ा तलवाईए और वापस फिर दिल्ली चले जाईए आपको क्या लगता है, महागटबंधन कामियाब होगी, 2024 में भाजबा को फार तकेगी बिहार में 2024 के लोग सफ़ाद चुनाव में भारती जन्ता पार्टी 40 में 400 सीट पर जीतने जा रही है उस परसिती में आप मान लीजे कि महागटबंधन सुन्न पर आउट होना जा रहा है लोगों से जानी की पोशिस करते हैं कि क्या होगा, आप बताईए कि क्या लगता है 2024 में महागटबंधन की सरकार भाजबा को बिहार चे उखार फेकेगी, कामियाब होगी कि अच्पा को सरकार आईगा, एक दूम आईगा, महागटबंधन आजपा को उखार नहीं फेकेगी, नहीं कभी नहीं उखार सकता है, यह है तो भाजबा इमंदार है और कोई मंदार नहीं, क्या लगता है आने वाले समय में क्या होगा बिहार में, बिहार बनेगा भाजब को मजबूत करने में लगे हुए है, कौन-कौन का मजबूत करेंगे, कोई मजबूत नहीं करेंगे, कभी जाते हैं, कभी जाते हैं, क्या कहते हैं, ममता दीदी के यहां जाते हैं गोर पकरने के लिए, अरे मूख मंत्री है तो मूख मंत्री वहला कम से कम अपना आचरन तो करना नहीं होगा कोई फाइदा नहीं होगा भाजपा के सरकार आईगा बात्युने के लिए आपके पास जा रहे तो गोरे पकरना नहीं हुआ हम लोग सब्सक्राइब कुछ नहीं नहीं तीजेगा अरे अपनी बहुत है किसी को जदेंगे लगता है बिहार के आप बिहार के नहीं है आप बता सकते हैं आप बताएं यहां नहीं बोल रहा है हर इंसान का अपना अपना यह है तरीका है बोलने का इसक्यों बोलेंगे जहां मन होगा जो मन बना लिया वही करेगा मैं यह नहीं पूछ रहा हूं कि आप वोट किसको दीजेगा सीधा तो सवाल है क्या महाकर बंदन भाजपार को ब्याहर को खड़ने में काम्याब होगी इन तो पहना मुश्किल है अब तो समय बताएगा सब कोई अपना अपना लगे हुए हैं कि हम निकले हम निकले लेकि सर्कार चलाने वाले तो नितिज कुमार हैं तो भाजपा कसी टाइब आही जाएगा और भी लोग हैं यहां पर इन सबसे भी जुड़ने की खोशिस करते हैं आप बताएए महागट बंधन की सरकार क्या भाजपा को उखार पेकेगी 24 में भाजपा को उखार पेकेगी खुद कहा जाएंगे उनको पता है कि फुद कहा जाएंगे उनको पता है 2014 उनको याद 2014 इनको याद है कि नहीं है भाजपा से अलग हो करके चुनाव लड़े थे उस समय भी भाजपा को उखार रहे थे दो सीट पर आकड़ के सिमट गए थे जी बिलकुल नहीं होगी महागट बंधन का जो बिहार के जनता को ठगने का और जातियों में बाटने का जो कुछक्र चल रहा है बिहार की जनता उसको समझ चुकी है और आने वाला 2024 लोकसभा और उसके बाद 2025 बिधान सभा चुनाव में यह लोग कहां रहेंगे इनका पता नहीं रहेगा बिलकुल पता नहीं रहेगा लेकल अगर जो महागट बंधन के जो नेता इस तरगी की बाते कर रहे हैं भाजपा को फार फेकने की तो वो नाकम्याब होंगे बिलकुल नाकम्याब होंगे अब महागट बंधन कहां है यह तो केवल सत्ता का गठ बंधन है जिस तरीके से महागट बंधन की सरकार लगातार विपक्स को मजबूत करने में ल बरे निताओं से मुलकात कर रहे हैं कि आप भाजपा को 2024 में बिहार से उखार फेके कि तमाम लोगों ने अपनी बातों को रखा आइस पे आपको क्या लगता है कमिंट बोक्स में जिरूर बता इस तरह की तमाम खबरों साथ हमाचत बने रहे हैं तब तक के लिए धन्यवाद झाल